very good morning to all of you once again welcome back to your own youtube channel learning need it's 15th of feb 2019 और आज का जो हमारा वर्ड है वो क्या है यह वो वर्ड है चालाक ठीक है तो चालाक के लिए क्या क्या वर्ड हम यूज कर सकते हैं वो देखना है आपको तो फर्स्ट वर्ड है आपका clever clever means तो यह सबसे जादा यूज होता है clever word तो यह तो सबको ही पता होगा clever means क्या होता है अब और कौन से वर्ड है वो हम देख सकते हैं अगला वर्ड है आपका slick चालाक मिठ वोला यह जो मिठा बोलता है चिकना शरार्थी इस सेंस में यूज होता है slick cunning जो है वो अच्छली आप आपका cunning उसके लिए यूज करते हैं लीरी फिर आपका नेक्स्ट है लेरी तो चलाक चली कपट फूर धूरत यह भी जैसे करनिंग के रूप में ही यूज होता है तो करनिंग का यह सीधा सीधा साइनोनीम हो जाता है आपका लेरी फिर आपका है डेवियस डेवियस आपका चलाक कपटी धूरत गुमाओ का गलती पर होने वाला भुलावे में पढ़ने वाला इन सारे सेंस में यूज आप कर सकते हैं कहीं पर भी ऑल्मोस्स यह सबका सेंस जो है वो सेम आ रहा है यहां तक दीनों का यहां पर थोड़ा सेंस इसका चेंज हो जा रहा है आपका ठीक ह है ठीक है उस तरह से समझदार है उसके लिए वर्ड यूज करेंगे फिर आपका नया वर्ड जो आ जाता है वह आपका तरह कैनी तो कैनी भी यस उसी संस में यूज हो रहा है आपका चलाक चली धूरत कपटी मतलब चलाक तो पर नेगिटिव वे में देन फॉक्सी तो फॉ चल करने वाला उसके लिए यूज किया जाता है यह वर्ड नेक्स्ट वर्ड है आपका सर्पेंट्राइन तो सर्पेंट्राइन में आपका चक्करदार टेढ़ा सापका धूर्त यह चलाक इन सारे ही संस में अलग-अलग इसकी मीनिंग से कुप सारी आप यूज कर सकते हैं सारे सेंस में अब यहाँ पर नेक्स्ट वर्ड जो है आपका डेक्स्ट्रस ठीक है तो डेक्स्ट्रस में आपका निपुड तेजदस्ट चलाक अनुभवी कुशल फुर्तीला कहने का मतलब है कि चलाक तो है इसका मतलब लेकिन यह पॉजिटिव सेंस में जाएगी इसकी मिनि तो आपको पॉजिटिव सेंस के लिए ही इसी वर्ड को यूज करना है फिर आपका नेक्स्ट वर्ड आजाता है आप पे मैकवेलियन ठीक है मैकवेलियन में आपका धूर्द कुटिल चलाक छली कपटी कपटपूर कहने का मतलब कि चलाक लेकिन नेगिटिव सेंस में अगी बन जाएगा अगला वर्ड आपको पॉकी पॉकी जो है आपको चलाक चली कपटपूर्ण ठीटोलिया मारने वाला परिहाशी इन सारे सेंस में यूज होगा आपको पॉकी ठीक है फिर आगला आपका ऐस्ट्यूट एस्ट्यूट घाग कपटी चलाग ढूर्द जिसको दो मतलब आपको पता है है तो इसका मतलब हो जाता है किसी चलाक या प्रवीर इस सेंस में यूज होगा, यानि कि जो हाथ जिसका साफ हो, मतलब वैसा साफ नहीं कहते हैं हाथ की सफाई, चलाकी से काम करना, है न वो वाला हाथ साफ हो न, तो अगला वर्ड है आपका डॉज, तो डॉज में आपका चकमा, धोकाड, ठकोसला, चलाक, चली, धूर्द, याद ही कर लीजिए, तो आज के लिए बस इतने ही वर्ड थे हैं, जिस ठोब कि आपको वर्ड पसंद आऊंगे, बहुत अच्छा कलेक्शन आपको मिल गया है, एक ही वर्ड की, कितनी सारे सानोनिम्स आपको मिले हैं आज, तो अगर पसंद आया, तो इसको लाइक करिए, दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि जादा से जादा लोग इस प्रोग्राम से जुड़ें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो kindly सब्सक्राइब my channel and press the bell notification on, so thanks for watching, keep studying and bye-bye.